असलाम अलेकम, आज मैं आपके साथ गाजर के हलवे की रेस्पी शेयर कर रही हूँ यह मैं दो तरीके से बना रही हूँ, गूड और अंडे वाला भी बनाऊंगी और दूसरा भी यह बहुत मज़े का बनता है, असान रेस्पी से बना रही हूँ सबसे पहले गाजरें दो किलो लिए हैं, उन्हें दो के अच्छी तरह पहले छीले हैं, फिर दो के, आप इनको ग्रेट कर लेना है, वो जो ज़्यादा वाइट वाला पार्ट होता है, बड़ी गाजरों में वो आप निकाल दें, बाकी ग्रेट कर ले ये कड़ाई के अंदर मैंने ग्रेट की हूए इंगाजडरें डाल दी हैं, चुले पे कड़ाई रखी हैं, अब इसके अदर एक कप दूद', और एक कप दूद' से जो बलाई उतरती उद श़वा भी इस तरह भी ये आफ जल्दी से बना सकते हैं और बहुत मझे का हलवा बनेगा जो भी आपके पास बलाई है वो आप डाल लें और दूद थोड़ा सा डाल के अब इसको कवर करके पकाऊंगी मैंने मिक्स कर दिया इसे ये आच से दास मिन्ट इसको कवर करके पकाऊंगी और बीच में डकन खोल के इसको हला दूँगी ये गाजरे अपना भी पानी छोड़ती है और ये दूद और बलाई से मज़े का फलेवर आएगा ये कम टाइम में और कम दूद में इस तरह मज़े का बनेगा इसमें बहुत जाएदा दूद डालके भी पकाते हैं और कोई केंट इजी रैसिपी भी है कि इसको आप गला लें और इसके अंदर मिल्क पौडर एड़ कर लें ये अब जिस तरीके से भी आप चाहें वो बनाएं आप ये मैंने डकन बंद करके उसको थोड़ा साफ्ट कर लिए गाजरें सॉफ्ट होगी हैं अब इसका डकन खोल के लिए मैंने अब इसको हिलाते हुए इस तरह करूँगी ताके वो खुश्क हो जाए इसका वो लिक्वर्ड फिर इसको मैं आदी नकाल लूँगी और आदी के अंदर मैं चीनी डालूँगी या अब गाजरें सॉफ्ट होगी हैं उद्वादस के अंदर वन फॉर्थ कॉप चिनी मैं डाल धिये यह 1 फ्फोर्थ कॉप टेबल स्पून बनते हैं या अप अपनी मरदी से मीठा पिर जितना भी त पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं इसके अंदर रिक पौषडर वान फॉर्थ कॉप दाण दीर क्वाटर कप यह तीन टेबल स्पून बनते हैं वन फॉर्थ कप जोता है सब्स लाइची पीसी आदी टी स्पून पाउडर मैंने डाला है अगर आपके पास दूसरी है तो वह उसको कूट के डाल दें यह मैंने एक टेबल स्पून गीडल है आप देशी डालने या दूसरा डालने और इसको थोड़ी देर के लिए बूनूँगी यह गीसे अच्छी सी शाइन भी आ जाती है और यह सारा लिकवर्ड इस तरह बूनते हुए खुश कर देना है और नट्स अगर आपने इसके अंद गूड अड़ करूँगी आप शकर ले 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 या गूड ले ले यह मैंने गूड डाल दिया है यह भी आप अपने टेस्ट के हसाब से डाले यह भी वन थर्ड काप मैंने गूड अच्छी तरह चोटा वो कारके वो डाल दिया है और इसको हिलाऊंगी यह आपने इतियात कर मिल्क पौडर इसके अंदर वान फॉर्थ काप सबसलाइची आदी टी स्पून और इसको मिक्स कर रही हूं और एक टेबल स्पून इसके में भी घी डाल दूँगी ये गुड में अकसर मट्टी होती है वो पता चाल जाता है वो आपको लाग से मेल्ट करके देख लें तो वो फिर उसको लग से करें अगर नहीं है तो आप ड्रेक डालें आप गी डाल दिया है और उसको बून रही हूं ये इसमें नाई तो फरक टेस्ट में कुछ आता है और नाई कलर में चीनी वाले और गूड वाले में आप इस तरह बनाएं आप इसके अंदर मैंने और भाले में दो अंडे तोड़के डाले हैं और उनको फैंट लिया और फ्राइपन के अंदर थोड़ा सा ओएल डाले आदा टेबल स्पून और इसको इस तरह पका लेना है और अगर आपने ये अंडे दाने दार से बनाने हैं और अगर आपने ये ये बहुत मज़े का बन हलवा लाग से बना के रख है तो आप जब वो सर्फ करने लगें खाने लगें या सुब नाश्टे में इस तरह आप अंडा फ्राई पैन में अंडे को कारके गरम करते हुए वो हलवा इसके अंदर डालने ये बहुत मज़े का बनता है आप इसको ट्राई करें बहुत ही टेस् नट्स अपनी मर्जी से डालने और आप उज़ाय करें और गुड डाल के आपने ज़रूर ट्राई करना है कुछ फरक नहीं पड़ता अब ये जो चीनी वाला है वो है उसके अपर मैंने क्रश्ट कोकोनेट थोड़ा सा डाल दिया और बदाम और काजू थोड़े से और ये जो दूसरा है अंडे वाला इसके अंदर मैंने गूड अड़ किया है ये अगर आपने वैसे अलग से बना के रखना है तो सर्फ करते वकत आप अंडे अड़ कर लें आप इसको बनाएं इसी तरीके से ये बहुत मज़े का हलवा बनता है अगर आपको मेरी वीडियो पैनल को सब्क्राइब करें लाइक करें फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें थैंक्स फर वाचिंग ओके अलाफीज